आज तीस अक्टूबर दो हज़ार चौबीस को dalip tahil के जन्मदिन पर प्रशंसक एक दिलचस्प कहानी याद करते हैं, जो उन्होंने उन्नीस सौ तिरानवे की प्रतिष्ठित फिल्म baazigar में खलनायक के रूप में अपनी भूमिका के बारे में साझा की थी। Madan Chopra की भूमिका निभाते हुए tahil ने शाहरुख खान के बदला लेने वाले नायक Ajay Sharma द्वारा लक्षित एक चरित्र को चित्रित किया। baazigar को इसकी अनूठी कहानी, रहस्य और शक्तिशाली अभिनय के लिए प्रशंसा मिली और बॉलीवुड की पसंदीदा जोड़ियों में से एक शाहरुख और काजोल की पहली ऑनस्क्रीन जोड़ी को चिन्हित किया। tahil ने एक बार podcast Untriggered with AminJaz पर साझा किया कि कैसे Heathrow Airport पर एक मोहित शाहरुख प्रशंसक ने उनसे संपर्क किया। युवा लड़की ने भावनात्मक रूप से सवाल किया कि उन्होंने फिल्म में शाहरुख खान की पिटाई क्यों की, इस बात की अनदेखी करते हुए कि शाहरुख के चरित्र ने भी जवाबी कार्रवाई की। tahil ने इस प्रशंसक बातचीत को एक प्रशंसा के रूप में देखा, यह दिखाते हुए कि दर्शक उनकी भूमिकाओं से कितनी गहराई से जुड़े हुए हैं। उन्होंने बताया कि उनके बुरे आदमी चित्रणों के लिए तीव्र प्रतिक्रियाएं यादगार थी, खासकर कमजोर प्रशंसकों के लिए। यह पुरानी यादों को ताज़ा करने वाला किस्सा तीन दशक बाद भी baazigar और उसके पात्रों पर पड़ने वाले भावनात्मक प्रभाव को दर्शाता है।